नमस्कार दूस्तों, Stock Market Status में फिर से एक पर आपको दिल से सागत करता हूँ, तो आज मैं फिर से आपके सामने कुछ ऐसे कमपानी के बारे में चर्चा करूँगा, जिसके उपर मैं एक साल से इंतेजर करा था, और फाइनली उसका रेजल मुझे आज, मतलब पिछले दिनों में मिला था, तो किस तरीके से मैंने इंतेजर किया, किस स्टाटीज उसको फॉलो करके मैंने काम किया, और उसका कितना रिटान मुझे मिला, सब कुछ मैं अपके साथ सेर करूँगा, इस वीडियो को पूरा लास तक देखेगा, तो जो इस कमपणी के बारे में मैं चर्चा कर रहा हूँ, उसका नाम है Tata Motors, तो फाइनली Tata Motors फिर से Lifetime High को बेक कर रहा, तो Lifetime High को फिर से ब्रेक करके Lifetime High बना चुके है, और जब आप वीडियो देखेंगे, साइद वो चेंज हो सकता है, क्योंकि मैं रणिंग मर्केट में वीडियो बनाता हूँ, तो कोई बात नहीं, मैं कोई टेडर्स नहीं हूँ, इंटरेडर्स नहीं हूँ, कि मैं चोटे-चोटे प्राइस के रेंज के बेसिज में मुझे टेड्स आपके साथ सियार करना है, मैं ऐसे Swing Basis Trader हूँ, ऐसे Swattam Basis Trader हूँ, तो जिसके Time of Period में साइद एक मांद भी लग सकते है, 3 months भी लग सकते है, 6 months भी लग सकते है, 1 साल भी लग सकते है, तो जहाँ पर ये मुझे Tatar Motors ने around 386 days, 386 days लगा दिया Target Minute में, आप कहेंगे सर इतना दिन लगा कर आपने क्या मिला आपको, तेकि 386 days में मुझे कितना percentage का return मिला, चलो एक बर आपको मैं दिखा ही देता हूँ, जो मुझे percentage मिला वो है 89%, almost 90%, तो इसमें एक साल में 90% का return मिला, क्या कोई खराबी return है, मेरे साब से तो बिलकुन नहीं है, आपकी साब से है तो जोरू comment करिए, आगर में आप मेरा पुराना subscribe है तापको पता है, जब मैंने anti लिया था, तब price था around 600 rupees, और जब anti लिया था, तब दिन कौन सा था? 7th of July, 7th of July, तो 2023, 7th of July से लेकर, आज July मंद खतम होने से पहले ही, company ने सारे record तोड़ कर, finally target का अचिव किया, और अगर आप A-B देखेंगे, तो जब देखें, लंबा जरनी होने के बाद, या पे बहुत time में इनके जार किया, बहुत सार लोग मुझे A-B कहा, sir, sir, आप exit कर दीजिए, नहीं तो आपको losses होगा, देखें, मैं losses से डरता नहीं हूँ, losses होगा, तो होगा, पहले बोच जब हूँ, around 90% के आसपास, तो Tata Motors इस market में राज किया, और देखें, जब हरस्द महत का story मैंने देखा, तब मुझे एक चीज बता चला, आप एक हरस्द महत का story में एक चीज बता गया, कि Tata Motors का share उठा लीजिए, में एक हरस्द महता ने खुद काहा था, कि Tata एक पुराना company, एक trusted company है, तो इसके उपर share उठा लेजिए, वो future में आपको अच्छा कासर return देगा, तो आज सही में बूसी तरीकिस return देखा, actually मेरा जो investment है इस company के पौर, around 100 रूपीज, 100 से 150 रूपीज के अंदर है, आप पकड़ लीजी 120 के आसपास मेरा total investment है, उसके बाद मैंने higher side में भी investment किया, तो एक average उपर हो गया, कोई बात नहीं, पर first entity 120 रूपीज के आसपास है, तो सोचिए वहाँ से अगर मैं यहाँ तक देखू, तो almost 10 times के असपास company return rate करके दिया, almost, मैं एक roughly आपको बता रहाँ, तो patience का कितने बड़ा game होते हैं, आपको कुझी सुर्चिए, 2020 में मैंने invest किया, और आज 2024 चल ला है, around 4 years में company 10 times का return दिया, तो एही होते है power, अगर अपने सारे चीज़ों को समझ कर काम किया, अगर अपने patience दिखाया, तो obviously बो company आपको profit जूरू देगा, और मैंने Tata Motors के उपर इसलिए positive view रखा, क्योंकि Tata Motors का दिखें, commercial vehicles में 35% का market से आर है, electric buses के उपर 20% market से आर है, electric vehicles के उपर 68% market से आर है, और वो भी 4 wheelies के उपर, और 49% light commercial vehicles के उपर market से आर है, साथिसाथ passenger vehicles के उपर 13.70% के आसपास market से आर है, और जो medium, heavy, जो commercial vehicles है उसके उपर 58% market से आर है, तो जहाँ पर company एक राज कर रहा है जैसे, राज कर रहा है, obviously राज कर रहा है मैं यही काऊंगा, क्योंकि इसका directly जो competitor है वो है असोगलेलन, तो असोगलेलन ओलेक्टर गिंटेक ए डिरेक्टली इसका computer है, जो computer उतने के दाखास growth नहीं कर रहा है, क्योंकि obviously ओलेक्टर गिंट तो growth कर रहा है, मगर असोगलेलन के एक दिक्कत है, असोगलेलन का जो depth भी कुट है वो चार परसंट से भी ज्यादा है, ताटा मोटस का भी था, आज ताटा मोटस का depth कितना है, एकदम ना के बराबर, जस्ट कौन परसंट के आसपास, और इसको भी जल से जल भी मिटाने वाले है, ये भी अनुस्मेंट टाटा मोटस ने कर चुक है, क्योंकि टाटा मोटस ने टारगेट लिया, कि 20-25 के अंदर अंदर वो depth के एकदम ना के बराबर लेके आएंगे, और 20-30 के अंदर अंदर उसका depth एकदम जीरो हो जाएगा, तो देखे, टाटा मोटस ने जब, क्योंकि इतना लंबा जन्नी होने के बाद कभी ने कभी तो रूखेगा, हाँ, यहाँ पर कोई रेंच अगर 20% के उपर बने, फिर से कोई ग्रेंट कंडल बने और वो भी 20% के उपर, तब कोई छोटा मोटा टेड में लेने के लिए जुरूत त्यार रहाँगा, क्योंकि हाई लेवल में ज्यादा क्वांटिटी टेड नहीं करता हूँ, क्योंकि वहाँ पर कोई भी गरेंटी नहीं होता है, कि वो उपर जाएगा, कि नीचे आएगा, कि कितने दिन होल्ड करेगा, तिसले में एक बार उस जगह पे थोड़ा सा होल्ड करता हूँ, थोड़ा सा छोटे क्वांटिटी के साथ काम करता हूँ, तो आपके क्या रहा है, आपने किस जगह पे एंटी किया था, आप किस तरीके से टाटा मोट उसको देखते हैं, जोगो मुझे कमेंट करके बताना, नेक्सच कमपणी उसका नाम है क्लिन साइन्स अंट्टेकनलोजिस, बेसिकली क्लिन साइन्स अंट्टेकनलोजिस के उपर, मुझे एक दो़स्तों ने कमेंट किया था, कि सर, आपको आपने जो डिसिशन लिया, positively वो आपको बुरी तरीके से फसाएंगे देखे मैंने ये भी बता था कि बड़े बड़े दिगज अनलाइसिस ने ये कहा कि 2025 के बाद जो chemical sector का जो demand है वो बनने वाल है क्योंकि chemical sector का जो demand है मुझे अभी लग रहा है तो अभी से बनना start हो चुके है कि आप खुद ही देख लिजिए जो continuously company के sales बढ़ता हो देखने को मिला था last one year में sales घट चले गए अभी finally उसको recovery भी किया और किछले सालों के तुने से company के sales almost अच्छा खासा देखने को मिले almost positive है expense मिटाने के बाद net profit वो भी देखेंगे तो 80 करोर से 70 बने तो आप कहेंगे sir losses को अच्छा करेंगे तो प्राफिट डाउन हो गया last three quarters को चेक आउट करेंगे तो company के इसमार highest profit जिनाट हुआ तो इही करन के बज़े से मैं इस company के उपर positive था और जब मुझे इस company के उपर एक trade मिला उसके पर मैंने positive decision भी लिया क्योंकि बहुत दिनों के इंतिजर करने के बाद एक soldier एक big head उसके बाद soldier बने और finally देखें आपर breakout हुआ और breakout confirmation भी हुआ और उसके बाद एक company धीर धे करके उपर जा रहा है तो please इस target को मैं आपको नहीं दे रहा हूँ यह मेरा खुद का मतलब strategies है strategies को मैं सरफ आपके साथ share कर रहा हूँ आपको सीखने के लिए क्योंकि आप strategies को सीखिए सीखने के बाद at least 10-10 साल पीछे चले जाकर आप back testing करके देखिए अगर back testing करने के बाद इस strategies में अगर आपको दम लगे तो ही काम करना क्योंकि देखिए किसी को blindly follow मत करना मुझे भी blindly कभी भी follow मत करना क्योंकि आपको trust will तब होगा जब आप खुद research करेंगे खुद analysis करके देखेंगे उसके बाद trust होना चाहिए देखिए मैं आज तक किसी से एक रूपय भी charges नहीं लिया इस सारे चीज़ों को सिखाने के लिए और मेरा कोई कोई course भी नहीं है कोई package भी नहीं है कुछ भी नहीं है हाँ एक telegram channel है यहाँ पर मैं profit होने के बाद screenshot share करता हूँ कि आपको previous data सीखने को मौका मिले ऐसे नहीं कि जब एंटी हो रहा तम में skin sort share करो या पर मुझे बहुत सर दो सेवी comments क्या comments में आकर कि सर आप जब एंटी बनेगा तब share करिएगा देखिए सेवी के rules के खिलाव है मैं इसे नहीं कर पाँगा इसके लिए समा चाता हूँ अगर आप आपको में इस तरीके से चीज नहीं दे सकता तो next company है उसके बारे में चर्चा करूँ उसका नाम है महानगार telecom limited देखिए बहुत सर लोग उचल रहे थे कि M10 लगातार अपस सर्केट अपस सर्केट लगातार उपर चल जा रहा है तो मैं आपको बहले भी बोल चुका हूँ कि operator पूरा के पूरा गेम खेल ला है उपारेटर इसको पूरा के पूरा गेम इसलिए खेल ला है तो कि BSNL का आभी मतलब ट्रेंड चल ला है कि BSNL को लोग मतलब BSNL का सीम यूज करो BSNL का ट्रेंड चल ला है तो बहुत सरे लोग BSNL में पोर्ट भी क्या है बहुत सरे लोग BSNL का नया सीम खरीदरी किया है और बहुत सरे रियर्टल जीओ और वोड़ा पोन का कस्तमर भी काम हूआ है तो मुझे नहीं लगता कि BSNL इतना भ सब्सक्राइब तो इसलिए BSNL का इतना बड़ा टेंडिंग आने के कारण सबसे दा फायदा किसको देखने को मिला MGL को मतला महानगा टेलिकम नेमिटेट क्योंकि यही BSNL का पूरा के पूरा 100% स्टेक मतला MGL का 100% स्टेक BSNL के पास है तो लोग इहीं सोचने हैं कि BSNL के उपर इतने बड़े अपड़ेट आया तो MGL भागेगा ही अब इसली भागा और वो भी किसके उपर FOMA वाइंग के हिसाब से देखिए रॉकेट के तरह भागा एक ट्रेड भी बना था या वो भी आपके सास्यार क्या लंबा सा जारने के हिसाब से देखाए तो कंपानी के उपर क्या बना कफ़ी धन पटन्स पहले कब बना उसके ब पहुच चुपा ह pengis को यो Marking करके रखा था कि स्थेमें स्टैटि डीज में ऑपरेटर किस तरह के से गेम खेना चाते हैं वो भी देखना चाता था तो देखिए operator ने किस तिर्गे से game खेला? उसके बाद क्या? downside, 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 downside downside, बतल लगातर वो game पर चलेगे तो ये तो आज नी तो कल होना ही था किईकि ऑपरेटर तो game खेलेगा ही operator कर जब paid भर जाएंगे तब वो mass mall बेचेंगे और आप माल तब बेज भी नहीं पाएंगे क्योंकि डिरेक्ली लोगता चले गए चले जाएंगे क्योंकि लास्ट टू डेज में लोगता सर के लग रहा है तो लोग माल कहा से बेचेंगे क्योंकि लोगता से बेचेंगे क्योंकि लोगता से बेचेंगे क्योंकि लोगता से बेचेंग तो वो भी एक मांद के अंदर-अंदर, अगर आप भी करते तो आपका भी पैसा दुगना हो जाता, तो देखिए वो अलग बात है, दुगना हो जाता, चार गुना, पांच गुना, दस गुना, ऐसे भी बहुत सरे कमपनी से, एक हफ्त, मैं कमपनी के नाम अगर जाना चाते ह एक मांद के अंदर-अंदर, करीबन 10 टाइमस टन दिया है, 10 टाइमस, यह तो सिर्फ 100% करिटान है, वो 1000% करिटान है, मैं आपको उस कमपनी के बारे में भी बता ना सकता, आपको बता दूँगा, तो क्या मैं उसके उपनी बिस क्या, बिल्कुन नहीं, तो मेरा कुछ रू नाक से हटेंगे नहीं, तब तक आपका कोई भी मतलग कुछ भी नहीं होगा, तो समाच आता हूँ, एसे बात करने में, मेरे मुझे खुद, ऐसे बोलने में, खुद का कोई प्रॉब्लम्स नहीं होगा, आपका ही दिक्कत होगा, तो देखिए, नेट पॉफिट जो है, अलमार लॉरीज इंवेस्टमेंट लिमिटेड, जो एक 2300 क्रोर का कमपणी है, छोटा सा कमपणी है, फिर भी इस कमपणी ने एक धमा का अनर्जमेंट कर दिया, पबलिक को खुद करने के लिए, एक के बदले कमपणी दस्यार देने जा रहा है, और एक के बदले दस्यार क मैं कोई सेविरिष्टर परसर नहीं हूँ, तो काम करना है, तो आपके सेविरिष्टर अडवाजर के साथ बातचीद करके ही आपको काम करना होगा, तो मिलते नेक्स वीडियो में, तब तक के लिए धन्यबात